Pakistan cricket board Champions Trophy के लिए Hybrid Model पर राजी होता दिख रहा है। पीटीआई के मुताबिक पीसीबी ने ICC को बताया है कि वो Hybrid Model स्वीकार करने के लिए तैयार है, लेकिन बदले में उन्होंने कुछ मांगे भी रखी हैं। इनमें भारत में होने वाले ICC इवेंट्स में भी Hybrid Model अपनाना शामिल है। साथ ही इन्होंने ICC से मिलने वाले रेवेन्यू में अपना हिस्सा बढ़ाने की मांग भी की है। इससे पहले पीसीबी ने टूर्नामेंट के बॉयकॉट की धमकी दी थी। इन्होंने कहा था कि अगर पूरा टूर्नामेंट Pakistan में नहीं होता तो ये लोग इसका बहिष्कार कर देंगे। एक सोर्स ने इस बारे में पीटीआई को बताया, मौजूदा हालात ये हैं कि पीसीबी चेयरमैन मोहसिन नकवी ने कहा है कि वो Champions Trophy को Hybrid Model में कराने पर तभी राजी होंगे अगर बोर्ड इस बात पर मान जाए कि भविष्य के सभी ICC इवेंट्स में सेम सिस्टम होगा। Pakistan की टीम मैच खेलने भारत नहीं जाएगी। साल 2031 तक भारत में तीन ICC मेंस इवेंट होने हैं। इसमें 2026 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, दो हज़ार उनतीस की Champions Trophy और फिर 2031 का वनडे वर्ल्ड कप शामिल है। टी ट्वेंटी और वनडे वर्ल्ड कप की मेजबानी भारत के साथ श्रीलंका और बांग्लादेश को भी मिली है। यानी यहाँ पर Pakistan चाहे तो आसानी से उसके मैच किसी और देश में कराए जा सकते हैं। समस्या Champions Trophy की है जो पूरी तरह से भारत में ही होना है। साथ ही अगले साल का विमेंस वनडे वर्ल्ड कप भी भारत में होना है, यहाँ भी समस्या फंसेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक पीसीबी के झुकने के बाद अब Champions Trophy से जुड़ी अनिश्चितता जल्दी खत्म होने की संभावना है। शुक्रवार उनतीस नवंबर को ICC बोर्ड की मीटिंग हुई थी, लेकिन इस मीटिंग में किसी तरह का अग्रीमेंट नहीं हो पाया। बाद में ICC ने पीसीबी से कहा कि या तो वो Hybrid Model स्वीकार कर ले या फिर उन्हें टूर्नामेंट से बाहर कर दिया जाएगा। इस विवाद के चलते अभी तक टूर्नामेंट का स्केड्यूल नहीं घोषित हो पाया है। पीसीबी सोर्स के मुताबिक नकवी अपनी मांग पर अड़े हुए हैं। Hybrid Model स्वीकारने के लिए उन्होंने भारत के साथ भी ऐसे ही सलूक की मांग की है। साथ ही वो ज्यादा पैसे भी मांग रहे हैं। सोर्स ने कहा, इसके साथ ही Pakistan चाहता है कि ICC फाइनेंशियल साइकिल में Pakistan को मिलने वाले रेवेन्यू को पाँच दशमलव सात पाँच परसेंट से बढ़ाया जाए। नकवी ने इस पर जोर दिया है, लेकिन उन्होंने होस्टिंग के लिए किसी तरह की एक्स्ट्रा फी नहीं मांगी है। लोग कह रहे हैं कि नकवी ने अपनी सरकार से बात करने के बाद जवाब देने के लिए वक्त मांगा है, लेकिन हमें नहीं पता कि क्या वो अपनी मांगों पर अपनी सरकार का समर्थन लेकर ही वहां गए थे। नकवी Pakistan सरकार में मंत्री भी हैं और उन्होंने जिस तरह से अड़ियल रवैया अपनाया हुआ है, अगर वो बिना किसी खास फायदे के अपने स्टैंड से पीछे हटते हैं तो उन्हें निश्चित तौर पर घर में काफी कुछ सुनना पड़ेगा। नकवी ने हाल ही में एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड के हेड मुबशीर उस्मानी से दुबई में मुलाकात की थी। इस मुलाकात में उन्होंने विश्वास दिलाया कि Pakistan Champions Trophy होस्ट करने के लिए तैयार है, सारी तैयारियां सही चल रही हैं। इस सोर्स ने पीटीआई से बात करते हुए इस खबर को भी नकार दिया कि बोर्ड को Champions Trophy Hybrid Model में कराने के लिए 20 मिलियन डॉलर एक्स्ट्रा मिलेंगे।
रिपोर्ट्स थी कि Pakistan Champions Trophy hybrid model में होस्ट करने के लिए होस्टिंग फी के रूप में 6 मिलियन के साथ 20 मिलियन एक्स्ट्रा भी पाएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए lallantop स्पोर्ट्स। शुक्रिया।